जै माता दी दोस्तों अब नवरात्री के अस्टिमी नौमी में हम सभी आ गए हैं और यह दिन नवरात्री के फल को संपूर्ण करने वाला होता है वीडियो में जानेंगे नवरात्री पूजा का सुब महरत अस्टिमी नौमी किस दिन आपको मलानी है साथी इस दिन कौन सी करकर उनके मंदिर में आवश्यक रूप से अपनी मनों कामना कहकर जैसे विवाह की इच्छा है पुत्र प्राप्ति रोग करज इत्य दिकी मुक्ति के लिए मां के मंदिर में ध्वजा समर्पित करना आठ्था जो पता का होती है जिसमें ज्यमातादी लिखा होता है वह समर् और साथ ही अकने मंदिर में अगर आप यह सुहा के समर्पित कर रहे हैं तो थोड़ा अपने पास रखे और थोड़ा बहुत इसे कन्याओं को आप दान में देते हैं तो निश्चित रूप से भागे की रेखाय प्रवल होती है नारीयल लाकर मा को अस्टमी नौमी के दिन भोग स्वरूप समर्पित किया जाता है और इसे प्रसाथ स्वरूप स्वयम ग्रहन किया जाता है और मा को ग्रहन करवाया जाता है साथ के साथ कन्याओं को दिया जाता है तो बहुत सुख़द इसके पढ़ना मिलते हैं 2024 में अस्टमी उदिया तिथी के अनुसार जो ब्रत करने के अस्टमी है वह 11 तारिक की है और 9 मी तिथी भी 11 तारिक को ही मनाई जाएगी हालाकि यह रातरी का अपना महत्व है नव रातरी जिसे कहा जाता है तो आप 10 तारिक को भी 12 बजे के बाद अस्टमी लगने जा रही है तो आप इस दिन भी कन्या पूजन कर सकते हैं 10 तारिक को अस्टमी तिथी का रातरी का महत्व है तो बहुत स्रेष्ट रहेगा हाला कि 11 को मेरे पाद जो पंचांग है उसमें तीनों पंचांग में यही लिखा गया है कि उदिया तिथी के अनुसार 11 तारिक को ही हमें इसे चीज़ों को जानते हैं समझते हैं आपके आसपास जो पंडित जी हैं वह क्या कह रहे हैं मुझे कमेंट्स में जरूर से बताईएगा तो हमने बात कर ली अस्टमी नौमी कन्या पूजन कप करना है तो आपको 10 तारिक को 12 बजे बाद आप कन्या पूजन कर सकते हैं 11 11 तारिक को आप कन्या पूजन कर सकते हैं क्यूकि अस्टमी नौमी है बहुत रेष्ट समय हैं कई भक्त जन यह भी कहते हैं कई पंडित जी रों अच्छंप करना शुब नहीं होता जबकि नौमी युगत अस्टमी में करना उपवास सुरूप में सुब माना जाता है तो पंचांग आपको दिखा रखे हैं तो ब्रत उपवास की तो 11 तारी को दी हुई है इससे ज्यादा आप सोचने समझने में सक्षम है आप अपने मत की अनुसार अपने परिवार के अनुसार कारे कर सकते हैं स्रेश्ट फलों की प्राप्ति होगी तो हमने बात की 11 तारी की जिस पंचांग में भी यही लिखा गया है ठीक है जी अब बात कर लेते हैं सुब महरत इत्यादी की हाला कि मैं हर बार आपको सुब महरत बताती हूं परन्तो इस बार यह कहूंगे आप कुछ भी इस चीज के बारे में ना सोचें अगर कन्या पूजन यग्यहवन कर रहे हैं घर बाहु का लित्यादी का क्या समय देखना है इससे पहले वीडियो प्रसारित किया हुआ है उसे जरूर से देखिएगा आप जानते हैं आपको अस्टिमी नौमी की पूजा कैसे करनी है तो सुनिएगा और अंत तक बने रहीएगा आशा है उमीद है आपके डाउट क्लियर ह होए होंगे कोई भी जानकारी आप चाहते हैं कमेंट्स के दार आप पूछ लिजेगा सभी सवालों के जवाबा प्राप्ते करेंगे चैनल पर नए हैं तो लाइक शेर सब्सक्राइब करें हमसे जूड़ना चाहते है पसनल रूप से तो आप उपर वर्टसेप नमबर करना चाहिए तो ब्रह्मो मोहरतना उठें घर के दरवाजे पर जलका छिड़काओ करें दरवाजे पर जलका छिड़काओ करने के बाद आप सभी को लाल या पीले रंग के कपड़े चुनने चाहिए सबसे पहले अपने घर के मंदिर में जाए और वहां पर विराजमान मात ताकी समक्ष आप सभी को विधिविधान से मा की पूजा के लिए तAYयारी करने चाहिए जहां पर भी आपने मा की चौकी विराजमान कर रखी है वहाँ पर ज़वारे इत्यादी उग गये हैं तो आप सभी को अपने मंदिर को थोड़ा साभ सभाई करनी चाहिए मंदिर की और जो पूजा की बत्ती इत्यदी है उसे ठीक करकर मा को आपको जो इसनान इत्यदी करना होता है जल के छीटे वह आप दे दिजीएगा अब अंतिम दिन की पूजा है तो ऐसे मैं आपको मैंने शुरू में ही बताया आपको ज्वारे इत्यदी को थोड़ा पानी इ सर्जन इस दिन नहीं की जाएगी अस्टिमी नोमी में किसी भी स्वरूप में चौकी भी सर्जन नहीं की जाती हमेशा दसमी के दिन आप सभी बारह तारिक को ही चौकी भी सर्जन करेंगे इससे पहले मैंने वीडियो प्रसारित किया है चौकी भी सर्जन कैसे किया जाता है प्रक्रपिया उस वीडियो को देखिएगा और ताकि आपको संपूर्ण सटीक जैनकारी मिले और कोई भी भूल चुक आपसे ना हो अब आपको इस दिन कैसे करना है आपको अपने घर की रसोई साफ सुत्री करनी है घर का मंदिर अच्छे से साफ करना है परंत ध्यान रहे को ही आप इस अरजित करेंगे चीजाओं को आप सभी को सुद्ध अच्छे अवस्ता में घर की रसोई में आप भोजन इत्यादी का निर्मान करें अगर मासिक धर में इत्यादी की स्थिति है अस्टिमी नौमी में तो आप सभी जो है कन्या पूजन का भोज है वह है अपने पती या कोई अनिवेक्ति की मदद से आप कन्या पूजन का भूज करवा सकती है कोई अनिवेक्ति आपके नाम का कन्या पूजन कर दे तो अत्यरिक सुभी से माना जाएगा आपके ऐसा बस की नहीं है कोई भी नहीं कर पाते पती के पार टाइम नहीं है अप अलग रहते है सिटी में रहते हैं कोई सास्ता सुरित्य दिपास नहीं है तो अभी रूख जाईए अस्टिमी नौमी दस्मी कोई बात नहीं है परिस्तिती विपरीत है तो क्या किया जा सकता है किसी भी सुक्रवार सौंबार या किसी भी स्रेश्ट दिन आप पूर्णी में आएगी है सभी को ब्रत उपवास्तों हमेशा द सहरे के जो है कई भक्त जन क्या अस्टिमी को ब्रत खोल लेते हैं अपने परिवारreichen की चीज चलती हैं अच्छी बात है कोई दिक्कत नहीं है परंतों सास्त्र विधानकाथ है नौरातती नौ दिन का कहता है तो उस अनुसार करें तो ज्यादा स्रेष्ट रहेगा तो आप सभी दसमी की ये सुब है जब सूरी उदित होने लगे उसके बाद ही अपनी ब्रतों को खोलते हैं तो ज्यादा इसे सुब माना जाएगा मातारानी का विदी विदान से पूजन करें नारीयल उन्हें समर्पित करें सुहाग सामगरी जर हवन पूजन संपूण कारी होने के बाद ही हमेशा कन्या पूजन अंत में किया जाता है तो इन चीज़ों को आप नोट करते हुए चलिएगा आप अपने लिए जो नियम निर्दारित करते हैं वह आप अपने परिवार के अनुशार कीजीएगा परन्तों मैं अपना मत तो हमेशा दसमी के दिन 9 रात्री और 9 दिन उपवास करने और नियम लेने के पश्चाद 10 मी के दिन ही हमेशा दसहरे के दिन ब्रत उपवास खोलने का विधान है आशा है, अमेद है वीडियो आपके लिए ग्यानवर्धा को पीयोगी रहा होगा फिर भी आपके कोई प्रश्न है तो पूछिएगा अब ही के लिए इतना हैं मिलते हैं इसी तरह की विशेश जानकारी के साथ